हलो फ्रेंड्स विल्कम बैक टू तलत मैनू कीचेन और आज तलत के कीचेन में बन रहा है बहुत ही तेश्टी डिलेशिस कठल का कोर्मा तो ये कठल जो है इसका मैं कोर्मा बना रही हूँ तो ये देखिए मैंने कठल लिया हुआ है 500 गिराम और इसको हातों में तेल लगा कर बहुत अच्छे से छील लिया है और ये बड़े-बड़े से पीस कर लिये है और एक बरतन में पानी और नमक डाल कर उसमें उसको भिगो दिया है और एक कठाई में मैंने पानी उबलने और ये पानी जो खौल रहा है तो मैं इसमें डाल दूँगी उबलने के लिए ये कठल तो कठल की सबसी भी बनती है अचार भी बनता है बिर्यानी भी बनती है बहुत सी चीजे कबाब भी बनते हैं तो क्यों ना मैं कठल का कॉर्मा बना लूँ तो मैं बना रही हूँ आज कठल का कॉर्मा काफी डिलेशेज बनता है और सब लोग एक बार बनाए कठल का कॉर्मा तो ये देखिए मैंने इसको उबलने के लिए रख दिया है और मुझे जो है इसको 50% ही गलाना है ज्यादा नहीं गलाना है तो ये देखिए अच्छे से गल गया है जितना मुझे चाहिए था उतना ही ये गल गया है और मैं इसको एक बरतन में निकाल लूँगी और एक कठाई में मैंने तेल गरम करा है मैंने मस्टर्ड ओयल लिया हुआ है और इसमें मैं कठल के पीसेज जितने भी हैं सब को फिराई कर लूँगी तो कठल को मैंने थोड़ी देर के लिए रख दिया था इसका सारा पानी निकल गया तब मैं इसको फिराई कर लूँगी तो ये कोर्मा काफी डिलेशिस बनता है बहुत ही अच्छा लगता है आप सब लोग एक बार जरूर बनाईए और मैं इन पीसेस को लोट पलट दूँगी ये देखिए अच्छे से सिक रहे हैं और ये बहुत अच्छे से फ्राई हो गए हैं और मैं इन सब को एक बरतन में निकाल लूँगी तो ये देखिए ये वही ओयल है इसमें मैंने कुछ खड़े मसाले डाले हैं जो कोर्मा बगारने के लिए डाले जाते हैं सफेद इलाची है तेस पत्ते हैं जीरा है जावित्री है दालचीनी है और मैं इसमें डाल दूँगी प्याज एक मैंने बारी काट लिया था तो ये प्याज मैंने इसमें डाल दिया है और मुझे इतना ही इसको फ्राई करना है जितना एक कोर्मी के लिए किया जाता है तो ये देखिए ये प्याज अच्छे से पक गया है गुलाबी कलर का हो गया है मुझे ज्यादा फ्राई नहीं करना है और मैंने अदरक लसन और हरी मिरच का पेश्ट बना लिया था तो मैं वो इसमें डाल दूँगी और दो मिनट के लिए मैं इसको पका लूँगी ताकि इसका कच्छापन निकल जाए और मैं डाल दूँगी इसमें एक बड़ा चमच दही दही जो है वो ज्यादा खटा ना हो और दही जब डालें तो बराबर चलाते रहें टेश्ट के एकोडिंग मैंने इसमें नमक डाला हुआ है मैंने पहले उबलने में भी इसमें डाला था तो अपने हिसाब से ही डालिये और आदा चमच मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर डाला है और मैं इसमें डाल नहीं हूँ कुरियंडर पाउडर तो मैंने डेल चमच इसमें धनिया पाउडर डाला है और मैं इसको चला दूँगी मिक्स कर दूँगी ताके कच्चापन जो मसालों का है वो निकल जाए और अब मैं इसमें डाल दूँगी गरम मसाला तो मुझे गरम मसाला ज़रा ज़ादा ही डालना है वैसे मैंने खड़े मसाले भी डालने है और एक चोटा चमबच मैंने इसमें कश्मीली लाल मिर्च पाउडर भी डाला है इससे इसका कलर बहुत अच्छा हो जाता है तो ये देखिए मसाला जो है वो अच्छे से भुन रहा है और मैं डाल दूँगी इसमें ये अपना कठल ग्रेवी तो वही होगी जो खौर्मे की होती है और कठल जो है मटन की जगा होगा खाने में उतना ही टेश्टी होगा ये और डाल दूँगी मैं इसमें पानी तो मैंने इसमें आधा ग्लास पानी डाल दिया है ताकि जो मेरा 50% कठल था वो इस मसाले में ग्रेवी में अच्छे से बन जाए और गल जाए अच्छे से और मैंने लगा दी है लीड और मैं इसे हलकी आज पर पका लूँगी तो ये देखिए कुर्मा जो है वो बहुत अच्छे से बन रहा है अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो इसको लाइक करिए अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए बेल आइकन का बटन दबाईए ताकि आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन पहले ही मिल सके और हाँ बेल बजाना ना भूलिएगा बेल बजाकर औल का बटन जरूर दबाईएगा तो ये देखिए कुर्मा जो है वो बहुत अच्छे से बन गया है और बिलकुल मटन का कुर्मा ही लग रहा है अगर इसके बीज जो है पके हुए हो तो उनको निकाल दें और थोड़े कच्छे से छोटे बीज होते हैं तो कोई जरूरत नहीं है इनको निकालने की साथ में ही बना लें और उपर से मैंने डाला है इसमें हरा धनिया अगर आप चाहें तो थोड़ा सा लेमन जूस भी डाल सकते है तो ये कौर्मा जो है कठल का बनकर तयार हो गया है काफी डिलेशेज और यम्मी बनता है एक बार इस कठल के कौर्मी को जरूर बनाईए आपको काफी पसंद आएगा काफी टेश्टी होता है थैंक यू फॉर ब मुझे बनाईए लोग।